और इस बार लोक्स पर चुनाओं में आए नतीजों ने पूरे देश को चौका दिया अखिलेश के नितरतों में चाहँ समाजवादी पार्टी में सबसे जादा सीटे जीती तो बीजेपी दूसरे नंबर पर रही लेकिन मायवती के पार्टी बीजेश पी ने अपने प्रदर्शन से निराश किया लोक्सभा में उसे एक भी सीट नहीं मिल पाए काई विधाईकों के सांसत बजाने से दस सीटों पर उपचुना होगा बेसपी ने फैसला किया है कि आप सबी सीटों पर वो मिदवार उतारेगी उत्तर प्रदेश जहां से देश की राजनीती तै होती है लोक्सभा चुनाओं में उसके नतीजे केंद्र में सरकार बनने के लिए सीधे तोर पर असर डालते हैं इस बार के लोक्सभा चुनाओं में वो दिख भी गया पीजेपी को जहां पिछले चुनाओं के मुकाबले आधी सीटे मिली तो वहीं एकलेश यादों की समाजवादी पार्टी ने ऐसा करिश्माई प्रदर्शन किया जिससे तमाम राजनीतिक पंडित भी हैरान रहे गए लेकिन इस चुनाओं में मायवती की बहुज़न समाज़ पार्टी तो रसाताल में पहुँच गई साल 2019 में बीएसपी और समाजवादी पार्टी का गड़ जोड था और तब बीजेपी के बाद बीएसपी को सबसे जादा दस सीटे मिली थी लेकिन इस बार तो पार्टी का खाता भी नहीं खुला वहीं विधान सभा उपचुनाओं में भी पार्टी का प्रदशन बेहद ही निराश करने वाला रहा ऐसे में बीएसपी को गहन आत्ममंधन की ज़रुरत है और अब वो आने वाले उपचुनाओं में सभी दस सीटों पर अपने उमिद्वार उतारेगी मायावती लोगसभा चुनाओं से पहले इंडिया गटबंधन के साथ नहीं गई इसका उन्हें भारी खामियाजा उठाना पड़ा अगर गटबंधन के साथ चुनाओं लड़ती तो कुछ सीटे मिल सकती थी लेकिन अब इस पर बात करने से कुछ नहीं हासिल होने वाला बीएसपी की राजनीती की धूरी दलित वोट माने जाते हैं लेकिन अब आजाज समाज पार्टी के चंद शेखर उनके लिए बड़ी चुनाओती बनते जा रहे हैं यूपी में इंडिया गटबंधन के असर के बीच चंद शेखर नगीना सीर से चुनाओं जीतने में काम्याब रहे ऐसे में बीच पी के सामने खुद को साबित करने की बड़ी चुनाओती है लोगसवा की चुनाओं में बहुज़ा समाज पार्टी से ज़्यादा अच्छा काम आजा समाज पार्टी के चंद सेखर ने किया है और वो खुद नगीना लोकसरवा से चुनाव जीते हैं और इसी तर डुमरिया गंज में भी उनकी वज़े से ही समाजवादी पार्टी का कंडड़ेट हार गया भारतियनता पार्टी को जीत मिली आप तोर पर उप्चुनाव में भाग न लेने वाली बहुजो समाजवादी ने अफैसला लिया है कि उप्चुनाव में भी वो अपनी किस्मत आजमाएगी अब देखना एहम रहेगा कि दलत पद्दाता उसके पक्ष में आते हैं या नहीं तो यह कहीं न कहीं एक चिंता का विस्व है इसके लिए मायवती जी ने अपने जलाद्यक्षों को सबको निर्जेश दिया है कल बैटक किया है पार्टी के पूरे कॉर्णेशन कर रही है कॉर्नेटर्स को लगा रही है क्योंकि और मायवती जी के लिए सबसे बड़ा बुर का दोर चलना है राज्टिक तोर से देखा जाए कि उत्तर पुर्देश की विधांसाओं में जहां 1995 से लेकर के 2007 से 12 तक का मायवती जी ने चार वार सरकार बनाई वो आज नेपत्त में है और एक सीट पर सिमट करके रह गई है लोगसभा चुनाओं में जीधार का सबसे बड़ा फैक्टर बना था दलित वोर्ट इसलिए इन उप चुनाओं में ये तैह हो सकता है कि भविष्ट में दलित वोटों का मसीहा कौन बनने वाला है जिस तरह से लोगसभा चुनाओं में बीसपी से दलित वोट छिटका हुआ है उससे इंडिया गडवंधन को काफी फायदा पहुचा अब बीसपी के सामने अपने कोर वोटर को बचाने के लिए अस्तित्व की लडाई सबसे बड़ी चुनाओती बन गई है लकनाओ से न्यू चुनाओं को लेकर दोनुदलों ने वंधन चुरू कर दिया है सवाल गये है कि क्या δस विदानसबा सीटों पर होने वाले चुनाओं में दोनुद दल साथ में लड़ेंगे अगर हा तो कांगर्स के खाती में कितनी सीट आएंगी और कितनी सीटों पर सप्पा लडएगी क्या उप्चुनाव में इस साथ लड़ेगी स्पी कॉंग्रेस दस सीट गडबंधन रिपीट तो किसे कितनी सीट यूपी की पॉलिटिक्स पे कभी संनाटा नहीं रहता यहां हर दिन हर पल कुछ ना कुछ दौपेच चले जाते हैं अभी लोग सभा चुनाव का शोर शान्थी हुआ था कि विधान सभा उप्चुनाव के लिए दलों ने कमर कसली है दस विधान सभा सीटों पर होने वाले उप्चुनाव की जमीन तयार हो चुकी है लेकिन एक बड़ा सवाल ये है कि क्या अखलेश और राहुल की दोस्ती सूबे में भी जारी रहेगी क्योंकि यूपी के नौ विधायक अब सांशत बन चुके हैं दसल बीते लोग सभा चुनाव के दारान दस विधायक जीत कर सांशत बने हैं जिसके चलते इन सभी सीटों पर विधान सभा चुनाव कराये जाएगा लेकिन अगर 2022 के आकणों की बात करें तो 10 विधान सभा सीटों में से कांग्रेश ने करहल को छोड़ सभी 9 विधान सभा चुनाओं में चुनाओं लड़ा था लेकिन सभी 9 सीटों पर कांग्रेश की जमानत जब्थ हुई थी जिन विधान सभा सीटों पर उप्चुना होना है चार सीटों पर सपा का कबजा था जबकी 6 सीटों पर बीजेपी काबिस थी यानि 10 खाली हुई सीटों में कॉंग्रिस शून्य थी ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि अगर स्पी कॉंग्रिस साथ आए अखलेश कॉंग्रिस को कितनी सीट देंगे इंडिया एलाइंस के साथ मिलके लड़ेगी कल हमारी एक बैठक हो रही है प्रदेश में जिसमें हमारे प्रदेश के नेताओं के जरिए एक चर्चा होगी कि उप्चुनाओं में किस तरीके के रणनीती लेनी है फिर हाई कमान अमारा डिशिजन करेगा किन सीटों पर इंडिया एलाइंस के साथ मिलकर हम लोगों को चुनाओं लड़ना है कॉंग्रेस का दावा दो हजार जोबिस छोड़िये दो हजार सत्ताइस किस चुनाओं तक का है लेकिन बहुत कम चांस नजार आ रहे हैं कि कॉंग्रेस उप्चुनाओं में दाविदारी ना ठोके सवाल ये है कि 2022 के प्रदर्शन को अगर आधार बनाया गया तो गटबंधन में उसके खाते में कितनी सीटे जाएंगे क्योंकि 10 में से 9 सीटों पर कॉंग्रेस की जमानत जब्थ हो गई थी एक सीट करहल पर कॉंग्रेस लड़ी ही नहीं थी सवाल ये है कि 2022 में इतने खराप प्रदर्शन वाली इन सीटों पर कॉंग्रेस की तरफ से दाविदारी क्या होगी दरसल लोकसभा चुनाओं में जिस तरह दलित और गैर यादो OBC बोर्ट बड़े पैमाने पर सपा की ओर खिसकते दिखे उससे अखलेश यादों के तेवर थोड़े नरम नज़र आ रहे हैं जबकि कॉंग्रेस से उप्चनाओं की कुछ सीटों पर उमिद्वार उतारने में अपनी रूची दिखाई है क्योंकि पार्टी को यूपी में सफल गड़ बंधन को आगे ले जाने की उम्मीद है सूत्रों के मुदाबिक सबा कॉंग्रेस पार्टी को एक से दो सीटे ओफर कर सकती है जिसमें गाजियाबाद भी शामिल हो सकती है फिलहाल उप्चुराओं की जंग इतनी आसान नहीं होगी क्योंकि बीजेपी आयोध्या जैसी सीटों पर हार के बाद हर दाओं सोच समझ कर चल रही है अब उप्चुराओं के नतीजे ही बताएंगे कि दो लड़कों की जोड़ी का जलवा कितना कायम है और कितना कम ब्यूरो रिपॉर्ट न्यूस एटी